हेलो फ्रेंड्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे प्लाजो पैंट की मोरी का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिजाइन, जिसे हम Pintucks और Dori Loops के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो ये मेरी प्लाजो पैंट की मोरी वाली साइड है और ये इसके अंदर वाली साइड पे मैंने पहले सिलाई लगा ली है जो आसन को जाती है। डिजाइन बाहर की तरफ आना है तो हमें बाहर वाली साइड जो है वो खुली छोड़नी है इस तरीके से। पहले तो पहले हम इस पर डिजाइन डालेंगे, उसके बाद ये वाली सिलाई बाद में लगाएंगे। तो सबसे पहले हम इसको नीचे से फोल्ड कर लेंगे। तो ये मैंने कट लगाया, यहाँ तक हमारे पास फोल्डिंग का मार्जिन है, तो हम इसको पहले फोल्ड कर लेते हैं। एक बार हम इसको ऐसे, तो ऐसे हम पहले इसको आधा इंच ऐसे फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद इसको ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए नीचे से मैंने इसको फोल्ड कर लिया है और अब हम इसको सीधा कर देंगे। और यहाँ पे हमें गोटा पत्ती पहले स्टिच करनी है। तो ये प्लेन वाली गोटा पत्ती हम यहाँ पे स्टिच करेंगे। तो पहले हम बिल्कुल इसकी किनारी पे यहाँ पे हमें ये सीधी वाली गोटा पत्ती को स्टिच करना है। तो पौना इंच के गैप पे हम दूसरी गोटा पत्ती को भी ऐसे ही स्टिच कर देंगे। तो दो गोटा पत्ती की लेयर हमने स्टिच कर ली है और अब हमने इसके ऊपर यहाँ पे Pintucks डालनी है। यहाँ पे इससे आधे इंच के गैप पे हम पहली Pintucks डालेंगे। तो ऐसे हम प्लाजो पैंट को उल्टा करके रख लेंगे और इसको ऐसे यहाँ से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ से हमने आधे आधे इंच के फैब्रिक को सीधा सीधा फोल्ड करना है और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है किनारी की। तो एक Pintucks हमारी ऐसे डल चुकी है, ये देखिए। और अब फिर से हम आधे इंच का गैप लेंगे और अपनी दूसरी Pintucks डाल लेंगे। तो ये देखिए दो Pintucks हमारी डल चुकी हैं और अब हमने इसके ऊपर ही दो Pintucks और डालनी है सेम गैप के साथ। तो इसमें टोटल हमारी चार Pintucks डलेगी। तो ये देखिए चार Pintucks की सिलाइयां हमारी लग चुकी हैं और इसमें दो Pintucks और डलनी है, यानी कि टोटल हमारी छह Pintucks डलनी है। तो उसके लिए आपने दो इंच लेंथ में मार्जिन ज्यादा लेना है Pintucks के लिए, ध्यान में रखिए दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है आपने। तो अब फिर से हम गोटा पत्ती की दो लेयर लगाएंगे आधे आधे इंच के गैप पे।
तो दो लेयर हमने गोटा पत्ती की और लगा ली है और अब हम फिर से दो Pintucks इसमें डालेंगे आधे आधे इंच के गैप पे। तो इसको उल्टा करके रख लेते हैं। तो Pintucks और गोटा पत्ती तो हमारी स्टिच हो चुकी है और अब बारी आती है Dori Loops की। तो मैंने सेम कलर की डोरी पलटी है जिससे मैंने ऐसे छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए हैं दो दो इंच के। तो अब हम इसके लूप बनाते जाएंगे और इनमें स्टिच करते जाएंगे। तो जो आपकी आगे आने वाली साइड है ना, यानी कि फ्रंट साइड है, उस पर आपको लूप स्टिच करने हैं। तो ऐसे लूप बनाते जाएंगे और इनमें एक एक रखते हुए स्टिच करते जाएंगे। इस तरीके से आपको रखने हैं लूप। सारे लूप आप बराबर रखते हुए स्टिच कर लें। तो ये देखिए सारे लूप हमारे स्टिच हो चुके हैं और अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। इसको ऐसे इसके ऊपर रखते हुए इस साइड से हमें सिलाई लगानी है। तो जो सिलाई हमने Dori Loops को स्टिच करते हुए लगाई है उस सिलाई को हम दबाते हुए एक सिलाई और लगा देंगे यहाँ पे फिटिंग की। तो ये देखिए फिटिंग की सिलाई लगने के बाद हमारी ये प्लाजो पैंट ऐसे आ जाएगी। और अब हम इन Dori Loops के बीच में ये वाले पर्ल लगा देंगे गोल्डन कलर के, ऐसे सारे लूप्स के बीच में लगा देंगे। तो पहनने के बाद ये कुछ ऐसे आ जाएगी। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.